Hello friends, welcome to the knowledge wisdom. तो आज हम लोग biology objective paper code F discuss करेंगे, जो कि Bihar board में पूछा हुआ है। तो इस बार क्वेश्चन का पैटर्न कुछ इस तरह का है कि आपको सत्तर ऑब्जेक्टिव दिया गया है, जिसमें से सिर्फ और सिर्फ थर्टी फाइव ही आपको सॉल्व करने हैं, जो कि बहुत ही आसान है। तो आइए हम एक एक क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे एक्सप्लेनेशन के साथ। अगर आप चैनल पहली बार देख रहे होंगे तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नए अपडेट्स मिलता रहे। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन, जो कि पेपर कोड इसका क्या है, एफ है। तो इसमें से फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि निम्न में से कौन सा विषाणु से होने वाली बीमारी है। विषाणु का मतलब कि virus. Which of the following is not a, sorry नहीं है, which of the following is not a viral disease. तो इसमें वायरल डिजीज कौन है हमको देखना है। मम्स होता है वायरल डिजीज ही होता है, इन्फ्लुएंजा भी वायरस डिजीज होता है और मीजल्स भी वायरस डिजीज होता है। अब डिप्थेरिया कैसे नहीं होगा, तो हम लोग डीपीटी का अगर टीका याद आएगा, जिसमें डिप्थेरिया, पर्टुसिस और टेटनस का टीका लगता था, ये तीनों के तीनों क्या थे, तीनों के तीनों जो थे बैक्टीरियल डिजीज थे। तो इसमें डिप्थेरिया ही है जो एक, वो क्या है, किस तरह का किस तरह का बीमारी है भाई, तो बैक्टीरिया जो मतलब डिप्थेरिया होगा वो मेरा बैक्टीरियल डिजीज होगा, तो ये वायरस डिजीज नहीं है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन पशुपालन में सम्मिलित नहीं है, मतलब कि पशुपालन में इसमें से कौन सा सम्मिलित नहीं होगा। Which of the following is not included in animal husbandry. तो एनिमल हस्बेंड्री में इसमें कौन सा नहीं आएगा, मधुमक्खी पालन बेसिकली आएगा, कुकुट जिसको क्या बोलते हैं पोल्ट्री फार्मिंग, ये भी आएगा, और फिश फार्मिंग भी किसमें आता है, पशुपालन में ही आता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑर्गेनिक फार्मिंग, मतलब कि कार्बनिक खेती। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी, जो कि किसमें, पशुपालन में सम्मिलित नहीं है, इसका मतलब कि जो कि एनिमल हस्बेंड्री में इंक्लूडेड नहीं है। क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित में से किसका संबंध माइक्रोबायोलॉजी से नहीं है। तो इसमें मतलब कि साइंटिस्ट का नाम दिया हुआ है और कौन से ऐसे साइंटिस्ट इसमें हैं जो मतलब जिनका किसी भी कंट्रीब्यूशन माइक्रोबायोलॉजी के क्षेत्र में नहीं है। तो लुई पाश्चर साहब को बेसिकली इनका इनका तो कंट्रीब्यूशन है ही। इसके अलावा जो जेडी वाटसन, इनका जेम्स डी वाटसन इसका फुल फॉर्म होता है, हम लोग जेनेटिक्स में पढ़ेंगे तो वाटसन क्रिक मॉडल जो दिया हुआ था तो इन्हीं का था, तो इनका कोई कंट्रीब्यूशन माइक्रोबायोलॉजी में नहीं होता है। तो थर्ड का जो आंसर है वो क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, जेडी वाटसन। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर फोर। अब पूछा पूछ रहा है इसमें कि एंटीकोडोन्स किसमें पाया जाता है। तो एंटीकोडोन्स हमको अगर ध्यान होगा तो एंटीकोडोन सिर्फ और सिर्फ किसमें पाया जाता है, आरएनए में पाया जाता है। तो लेकिन सिर्फ और यहाँ आरएनए से काम बनने वाला नहीं है, इसमें एमआरएनए, टीआरएनए और आर आर एन ए तीनों दिया हुआ है। तब हमको देखना होगा इसमें जो इसका आंसर होता है बेसिकली जो टी आर एन ए होता है ना, T R N A, T R N A में ही एंटीकोडोन्स पाया जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच, मेंडल में ने प्रतिपादन किया, मेंडल क्या प्रपोज किए थे? तो बहुत ही आसान क्वेश्चन हो गया। मेंडल साहब क्या मेंडल साहब का क्या दिया हुआ था? Law of inheritance, law of linkage इनका दिया हुआ नहीं था। ये तो इनके जो मतलब कि जो इनका पोस्टुलेट दिया गया था उसका ये तो वायलेट करता है ना लिंकेज। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी, लॉ ऑफ इनहेरिटेंस किसके द्वारा दिया गया था? तो मेंडल के द्वारा दिया गया था। क्वेश्चन नंबर छः क्या बोल रहा है कि पृथक्करण के सिद्धांत और क्या कहता है, मतलब कि लॉ ऑफ सेग्रीगेशन को और क्या बोला जाता है? तो एक्चुअली लॉ ऑफ सेग्रीगेशन को law of purity of gametes बोला जाता था। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, law of purity of gamete हो जाएगा। ओके, अब क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है, नई प्रजातियों के निर्माण का महत्वपूर्ण कारक क्या है? मतलब कि न्यू स्पीसीज का जो फॉर्मेशन होता है उसका कारण क्या होता है? कंपटीशन तो हो नहीं सकता है इसमें, तो दोनों खत्म हो जाते हैं। तो सेकंड ऑप्शन मुझे दिख गया क्या, उत्परिवर्तन, जिसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, म्यूटेशन। तो म्यूटेशन के वजह से ही क्या होता है कि न्यू स्पीसीज का फॉर्मेशन होता है। जैसे कि अगर आरएनए और डीएनए के अंदर अगर कोई रे पड़ जाता है तो वहाँ पे क्या होता था, बेस पेयरिंग का चेंज होता था, जिसको क्या बोलते थे, म्यूटेशन हो जाता था। तो ठीक यहाँ पे अगर इकोलॉजी में देखेंगे तो म्यूट मतलब कि म्यूटेशन की वजह से क्या हो जाता है, न्यू स्पीसीज का फॉर्मेशन होता है। अब क्वेश्चन नंबर एट, निम्न से कौन सा कीटभक्षी है? अब इंसेक्टिवेरस प्लांट के बारे में आपको बताना है, इसमें कौन सा इंसेक्टिवेरस प्लांट है। तो बिल्कुल आसान है, हाइड्रिला इसमें होगा नहीं। नेफेंथस आपको याद होगा, बहुत लोग कंफ्यूज किसमें करते हैं, तो ड्रोसेरा में, लेकिन ड्रोसेरा भी क्या होता है, एक नेफेंथस प्लांट होता है, सॉरी कीटभक्षी इंसेक्टिवेरस प्लांट होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए और बी दोनों हो जाएगा। Which of the following one is hermaphrodite, मतलब इनमें इसमें से कौन सा उभयलिंगी है। उभयलिंगी का मतलब क्या है कि मेल और फीमेल दोनों क्या होता है, एक ही में पाया जाता हो। तो हेन में तो क्या है, अलग अलग पाया जाता है, तो आपको पता है। स्नेक का भी अलग होते हैं, बोथ ए एंड बी हो नहीं सकता। इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी, अर्थवर्म होते हैं, जो कि क्या होते हैं, हर्माफ्रोडाइट होते हैं। अब ये क्वेश्चन आपको मतलब कि इकोलॉजी में भी मिलेगा, इलेवेंथ के अर्थवर्म में भी मिलेगा, और जब एनिमल किंगडम पढ़ते हैं वहाँ पर भी मिलेगा। अब क्लोरेला में से क्या है, अब क्लोरेला के बारे में पूछा हुआ है, तो क्लोरेला क्या होता है, क्लोरेला बेसिकली क्लोरेला जो होता है वो एल्गी होती है। ओके, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, शैवाल। तो क्लोरेला क्या हो जाएगा, क्लोरेला एक ऐवाल होती है। अब क्वेश्चन नंबर इलेवन, क्राइजिन बाल कृमि के किस फसल को बचाता है। अब क्राइजिन के बारे में पूछा है, बायोटेक्नोलॉजी का क्वेश्चन है, तो हम लोगों को बहुत याद होगा कि क्राइजिन जो यूज किया जाता था किसमें किया जाता था, कॉटन में किया जाता था, कपास में। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, कपास हो जाएगा। ओके, अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं, निम्न में से कौन डीएनए में कौन से प्यूरिन बेस है। अब इसमें डीएनए का प्यूरिन बेस पूछ रहा है, दो तरह के बेस पाए जाते हैं, एक प्यूरिन और एक पैरामिडीन। तो और इसमें चार तरह के न्यूक्लियोटाइड थे, एडेनिन, गुआनिन, साइटोसिन और थायमिन। और एक यूरासिल जो है वो सिर्फ और सिर्फ किसमें पाया जाता था, वो आरएनए में पाया जाता था। तो हमसे इसमें पूछ क्या रहा है, इसमें से कौन सा प्यूरिन बेस है? तो हमको प्यूरिन बेस निकालना है। तो प्यूरिन बेस कौन कौन से होते हैं? तो प्यूरिन बेस एडेनिन और गुआनिन होते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, कैंसर किस कारण से होता है? तो कैंसर का कारण पूछा है, तो कैंसर किस कारण से होता है? तो कैंसर का जो कारण होता है बेसिकली कैंसर का कारण क्या होता है? कैंसर ना किसी बैक्टीरिया से होता है ना ही किसी वायरस से होता है, ऑन्कोजीन के द्वारा क्या होता है? कैंसर होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? थर्टीन का बी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, सूक्ष्म प्रजनन में क्या संभव है? इसका मतलब कि माइक्रो प्रोपोगेशन के बारे में पूछ रहा है। Which one of the following is possible in micro propagation. तो माइक्रो प्रोपोगेशन जो होता है एक्चुअली बेसिकली एग्जांपल ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में नहीं होता है, ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में आएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए, फोर्टीन का A, asexual reproduction. Fifteen number, RNA के पायरामिडिन में पाया जाता है। अब आरएनए के पिरामिडिन में क्या पाया जाता है भाई? तो आरएनए और डीएनए दो चीज़ होता था। तो इसमें जो आरएनए के अंदर होता था, आरएनए में यूरासिल पाया जाता था, वो किसके जगह पे? और तो थाइमिन के जगह पे। तो एडेनिन तो पाया जाएगा, आप थोड़ा सा इसमें देख लेंगे, साइटोसिन। अब यूरासिल वाला ऑप्शन पहले हम क्लिक करेंगे, ठीक। तो यूरासिल वाला ऑप्शन हमको कहाँ मिल रहा है? तो यूरासिल वाला ऑप्शन सिर्फ और सिर्फ हमको कहाँ पे मिल गया है? सी में। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, ट्रिपल एंटीजन टीका का उपयोग किसके लिए नहीं नहीं होता है? अब देखिए पिछला एक क्वेश्चन था वहाँ पे वायरल डिजीज वाला में, देखिए मैंने बोला था कि डीपीटी, तो डीपीटी में तीन तरह का बीमारी आता है, पर्टुसिस आता है, डिप्थेरिया आता है और टेटनेस आता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? टाइफाइड। टाइफाइड में जो है डीपीटी का टीका नहीं लगाया जाता है, डीपीटी को ही ट्रिपल एंटीजन बोला जाता है। Seventeen, which of the following is not a green house gas. अब इसमें से पूछा है कि ग्रीन हाउस गैस नहीं है। अब ये थोड़ा सा क्वेश्चन वाटर वेपर होना चाहिए था एक्चुअली, ठीक है, वाटर वेपर होना चाहिए बट नहीं दिया है। तो तीन मेरे मेरे को मिल रहे हैं, मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड और क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो इसमें हमसे क्या पूछा गया कि कौन सा नहीं है, तो नाइट्रोजन जो होता है वो क्या ग्रीन हाउस गैस नहीं है। क्वेश्चन नंबर एटीन, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान प्रसिद्ध है। अब पूछा जा रहा है आपसे कि कान्हा राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए प्रसिद्ध है? Kanha national park is famous for. तो कान्हा नेशनल पार्क जो होता है वो किसके लिए होता है? तो बाघों के लिए प्रसिद्ध होता है। किसके लिए पर, प्रसिद्ध है कान्हा नेशनल पार्क? तो कान्हा नेशनल पार्क बाघों के लिए प्रसिद्ध है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, निम्न में से कौन आहार श्रृंखला का क्रम नहीं है? अब इसमें फूड चेन का क्रम पूछा हुआ है, तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है। अब फूड क्रम का चेन देखते हैं क्या है। घास, गेहूं और आम, ये हो नहीं सकता है। बकरी, गाय और घास, ये भी गलत ऑर्डर है। घास, बकरी और शेर, तो इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है घास, मतलब कि प्राइमरी प्रोड्यूसर होगा, उसके बाद उसको कौन खाएगी? बकरी, और बकरी को कौन खाएगा? शेर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? नाइनटीन का सी हो जाएगा। अब न्यूक्लियोसाइड्स पूछा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में। अब न्यूक्लियोसाइड्स क्या होता है? तो न्यूक्लियोसाइड्स क्या इसका होता है? शुगर होता है, और नाइट्रोजन बेस होता है। अगर इसी में फॉस्फेट जोड़ दिया जाए तो ये न्यूक्लियोटाइड हो जाएगा। लेकिन हमसे क्या पूछा है भाई, तो न्यूक्लियोसाइड्स पूछा है। तो फॉस्फेट वाला जो भी ग्रुप होगा वो क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो गया। ओके, तो सिर्फ और सिर्फ हमको क्या देखना है, नाइट्रोजन बेस और तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए। ट्वेंटी का आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, गैमेट निर्माण को कहते हैं। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। तो गैमेट निर्माण के प्रोसेस को क्या बोलते हैं, the process of gametogen, process of formation of gamete को गैमेटोजेनेसिस बोला जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, एक डीना पूछा, एक डीना एक स्पेसीज होता है, वो क्या करता है, वो कनेक्टिंग लिंक का काम करता है। ओके, तो एक डीना क्या करता है, कनेक्टिंग लिंक का काम करता है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, ट्वेंटी टू का ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, अब डोडो, डोडो पूछा हुआ है, तो डोडो आपको मिलेगा एनिमल किंगडम में भी और इकोलॉजी में भी। तो डोडो जो होता है वो विलुप्त हो गया पर, एक प्राण प्रजाति है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री का, ट्वेंटी थ्री का ए हो जाएगा डोडो, जो कि विलुप्त हो गई है प्रजाति। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, निम्न में से कौन द्विगणित संरचना है, मतलब कि टू एन पूछा हुआ है, प्लोइडी पूछा हुआ है। तो अंडाणु के बारे में बोल रहा है, ओवम वो तो सिंगल होता है, एन होता है, और किसी भी तरह का गैमेट होगा वो क्या होता है, मतलब मेल गैमेट हो या फीमेल गैमेट, वो कितना होता है, उसका प्लोइडी एन होता है। तो अंडाणु नहीं होगा। इंडोस्पर्म, इंडोस्पर्म का जो प्लोइडी होता है वो थ्री एन होता है। ध्यान से देखिएगा, ये यहाँ पे डबल फर्टिलाइजेशन जब प्लांट में होता था तो इसका प्लोइडी थ्री एन होता है, और जाइगोट जो होता है उसका प्लोइडी कितना हो जाएगा, टू एन। तो ट्वेंटी फोर का आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। ट्वेंटी फाइव, इनमें से कौन सा पौधा जलभिद है, और पानी में रहने वाला पौधा के बारे में पूछा जा रहा है तो इसको सिंघाड़ा ही इंग्लिश बोलेंगे, और इंग्लिश में क्या हो जाता है, ट्रापा। तो ट्वेंटी फाइव का आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। अब सर्टोली कोशिका पाई जाती है, रिप्रोडक्शन का क्वेश्चन है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। पूछा है कि सर्टोली सेल्स कहाँ पाया जाता है, तो सर्टोली सेल्स कहाँ पाया जाएगा, अब देख लीजिए पहले आसानी से, मेल रिप्रोडक्टिव और मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट में पाया जाता है, ये फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट क्या हो जाएगा, गर्भाशय, ये नहीं हो सकता, लीवर तो हो ही नहीं सकता है, और अंडाशय क्या होता है, ओवरी फीमेल। तो आसानी से आप एलिमिनेट करके इसका आंसर पा सकते हैं, इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, टेस्टिस हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, मनुष्य पुरुष में गुणसूत्रों की संख्या पूछ रहा है। तो गुणसूत्रों की संख्या हमको पता है कि पेयर ऑफ क्रोमोसोम कितने होते हैं, फोर्टी सिक्स होते हैं। लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा क्वेश्चन ध्यान से देना है, वो टेक्निकल पूछा है, पुरुष बोला हुआ है, तो पुरुष के लिए क्या होना चाहिए, एक्स और वाई होता है, और एक्स एस होता है किसके लिए, फीमेल के लिए। तो इसलिए यहाँ पे पुरुष पूछा हुआ है तो फोर्टी फोर तो हो जाएगा, और फोर्टी फोर के साथ जिस पेयर के पास एक्स वाई होगा वही उसका आंसर हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, अब गेंडा अभ्यारण्य किस राज्य में अवस्थित पूछ रहा है कि गेंडा जो है किस राज्य में अवस्थित हैं, तो गेंडा जो है ना, अत्यधिक गेंडा एक्चुअली वो कहाँ पाए जाते हैं, असम में। राइनोसरस जो होते हैं और बेसिकली वो एक ही सींग वाले होते हैं, वो कहाँ पाए जाते हैं, असम में पाए जाते हैं। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन देखेंगे, ऑपरेन मॉडल क्या प्रदर्शित करता है। अब operon, lac operon model short में दिया हुआ है, लैक ऑपरेन मॉडल का। तो लैक ऑपरेन मॉडल जो होता है एक्चुअली वो जीन का क्या करता है, रेगुलेशन करता है। ओके, जीन का एक्सप्रेशन नहीं करता है। वो ट्वेंटी नाइन जीन का वो क्या करेगा, रेगुलेशन करेगा। ओके, तो जो जीन का रेगुलेशन करेगा इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी। ट्वेंटी एन का आंसर क्या हो जाएगा? Twenty nine, sorry twenty nine का आंसर क्या हो जाएगा? सी। वो जीन का क्या करता है? रेगुलेशन करता है। थर्टी, अब क्या पूछ रहा है कि जीन में से किसका पुष्पासन खाया जाता है? थर्टी में। अब थैलेमस किसका खाया जाता है भाई? तो सिर्फ और सिर्फ सेब होता है उसी का थैलेमस हम लोग खाते हैं। अब क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, डीएनए निम्न में से किसका अनुवांशिक पदार्थ है? अब डीएनए के बारे में पूछ रहा है कि किसका जेनेटिक मटेरियल है। अब टीएमबी का फुल फॉर्म क्या होता है? टोबो टोबैको मोजाइक वायरस होता है, टोबैको मोजाइक वायरस। अब इस क्वेश्चन को आप देखिएगा तो इनडायरेक्टली क्वेश्चन किससे? इलेवेंथ सेक्शन से है। ओके, इलेवेंथ सेक्शन से क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो टोबो टोबैको मोजाइक वायरस जो होता है उसमें उसमें डीएनए नहीं होता है, उसमें आरएनए होता है। और ये जो बैक्टीरियोफेज होते हैं, बैक्टीरियोफेज में बेसिकली या तो डीएनए हो सकते हैं और आरएनए हो सकते हैं। तो ये इसका थोड़ा सा क्वेश्चन का आंसर थोड़ा सा है कंट्राडिक्टरी, बस बैक्टीरियोफेज हम मानेंगे क्यों? क्योंकि डीएनए और आरएनए दोनों होता है, तो हमसे डीएनए ही पूछा हुआ है, तो अब इसमें बैक्टीरियोफेज का आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, पारिस्थितिक तंत्र की आहार श्रृंखला में ऊर्जा का प्रवाह होता है। पारिस्थितिक तंत्र मतलब पूछ रहा है कि flow of energy in the food chain of ecosystem, मतलब कि इकोसिस्टम में किसका फूड चेन, फूड चेन का एनर्जी के फ्लो का पूछा हुआ है, तो कैसा होता है? तो एक्चुअली वो सिर्फ और सिर्फ यूनिडायरेक्शनल होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एक, एक दिशीय, मतलब कि सिर्फ और सिर्फ एक ही डायरेक्शन में काम करता है क्या इकोसिस्टम का फूड चेन। और निम्न में से कौन सा एक जैविक खाद नहीं है? अब इसमें से पूछा है कि इसमें जैविक खाद कौन सा नहीं है, तो जो, जो मतलब कि एक्चुअली ये बैक्टीरिया है ये, तो इसमें से कौन सा बैक्टीरिया जो है जैविक खाद नहीं है, यही हमसे पूछा गया है। तो जो एजेटोबैक्टर होते हैं ना वही नहीं होते हैं जैविक खाद, बाकी जितने भी इसमें क्लोस्ट्रोडियम एजोला वगैरह क्या होते हैं, जैविक खाद होते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, क्षय रोग का संक्रमण मुख्यतः किसके द्वारा होता है? तो जो क्षय रोग होता है जिसको टीबी बोला जाता है, ट्यूबरक्लोसिस शॉर्ट में, वो एक्चुअली एयर ड्रॉपलेट से ही फैलता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, जैव रिएक्टर अनुकूलतम परिस्थिति में क्या निर्माण करता है? अनुकूलतम मतलब क्या हुआ कि आप ऑप्टिमल कंडीशन दे दे, तो बेसिकली बात समझिए, जो जैव रिएक्टर और बायो रिएक्टर जिसको बोलते हैं एक्चुअली उसको क्या, वो क्या है, प्रोडक्ट का मतलब फॉर्मेशन करेगा सिर्फ और सिर्फ। अब इसमें जैसे जिस बच्चा का ये क्वेश्चन है उसने क्या मार रखा है, डी मार रखा है। अब इनमें से उसको क्यों समझाए भाई वो जीव का तो प्रोडक्ट क्या है, वो तो सिर्फ और सिर्फ किसका प्रोडक्ट करता है, माध्यम तो हो नहीं सकता है। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा थर्टी फाइव का ए होगा, वो सिर्फ और सिर्फ किसका करेगा, उत्पाद का। किस फल में बीज खोल को खाया जाता है? क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, बीज खोल पूछ रहा है कि किसमें खाया जाता है, तो बीज खोल जिसका जो खाने वाला पौधा होता है वो उसको क्या बोलते हैं, इसमें से आपको एरिल बोला जाता है। और एरिल जो एडिबल पार्ट होता है वो किसका होता है, लीची होता है, जो कि बिहार में मुजफ्फरपुर क्या है सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन करता है अपने। और question number thirty seven, S O two का प्रदूषण का सूचक, अब पोल्यूशन इंडिकेटर पूछा है किसका, एस ओ टू का। तो हम लोग को पता है कि एक्चुअली जो पोल्यूशन इंडिकेटर होते हैं वो लाइकन ही होते हैं, और लाइकन जो होंगे वो स्पेशली किसको दिखाते हैं आपको, सल्फर डाइऑक्साइड को। तो थर्टी सेवन के आंसर क्या हो जाएगा, थर्टी सेवन का आंसर क्या हो जाएगा, बी, लाइकन ही होंगे एस ओ टू के पोल्यूटन, पोल्यूशन इंडिकेटर। अब शहद का निर्माण कौन करती है, ये क्वेश्चन थोड़ा मज़ेदार है, इसमें अगर ध्यान से नहीं पढ़ा गया होगा तो इसमें गलती करने का चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो इसमें नर मधुमक्खी पूछा गया है, रानी मधुमक्खी पूछा गया है, और क्या पूछा गया है, कार्यकर्ता मधुमक्खी। तो करते जो नर होते हैं उनको, उनको क्या बोला जाता है, स्टेराइल होते हैं एक्चुअली, सॉरी कार्यकर्ता मधुमक्खी भी जो होती है ना वो जिसको वर्कर बोला जाता है, वर्कर, तो वर्कर क्या होती है, ये भी स्टेराइल होती है, और नर तो वो तो स्टेराइल है ही, सिर्फ और सिर्फ जो भी मेन काम जो भी करना होता है वो कौन करती है, रानी मधुमक्खी करती है। जबकि हनी का फॉर्मेशन कौन करती है, कार्यकर्ता मधुमक्खी या वर्कर बी करती है। थर्टी नाइन, निम्न निम्नांकित में से कौन सी बीमारी मुर्गियों में होती है? अब पोल्ट्री में होने वाली बीमारी है, हैजा तो हम लोगों का है, स्मट जो होता है वो रूट स्मट जो डिजीज है वो वायर फंजाई का डिजीज होता है। और इसमें तुम्हारा मेरा क्या है, तो ए और बी सी हो नहीं सकता है। जो रानी खेत एक डिजीज है जिसको वो बीमारी किसमें होता है, पोल्ट्री फॉर्म में। ओके, अब क्वेश्चन नंबर देखें कितना, फोर्टी, इडली और डोसा का आटा किस सूक्ष्म जीवों के प्रयोग से बनाया जाता है? तो बैक्टीरिया जीवाणु होते हैं। ओके, तो इडली डोसा में किसका प्रयोग किया जाता है, तो बैक्टीरिया का। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाता है। एगोरोज किससे प्राप्त किया जाता है? एगोरेज जो है ना एक्चुअली वो बीड़ मतलब समुद्र में पाने जाने वाला एल्गी होती है, रेड एल्गी होती है, जिससे क्या एक अगर अगर पाया जाता है, जो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के लिए जिसका यूज किया जाता है। तो समुद्री घास इसको हम बोल सकते हैं, रेड एल्गी होती है। इसका क्या हो जाएगा, फोर्टी वन का बी हो जाएगा। ऑपरेन मॉडल किसने ने प्रस्तावित किया था? ऑपरेन मॉडल के बारे में पूछा रहा है। तो वाटसन क्रिक तो डीएनए से हो जाएंगे, नेबनवर्ग हो ही नहीं, इनमें से कोई नहीं। तो जैकेब एंड मोनाड थे, इन्होंने लैक एंड ऑपरेन मॉडल को दिया था। जैकेब और मोनाड क्या किए थे, मोनाड ने जैकेट और मोनाड के द्वारा क्या दिया गया था, ऑपरेन मॉडल। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी। अब फोर्टी फोर्टी थ्री में क्या बोल रहा है, रेस्ट्रिक्शन इंजाइम है। अब रेस्ट्रिक्शन इंजाइम के बारे में पूछा जा रहा है, रेस्ट्रिक्शन इंजाइम क्या है, तो जो इंडोन्यूक्लिएज होते हैं ना वही क्या होते हैं, रेस्ट्रिक्शन इंजाइम होते हैं। लाइगेज तो जोड़ने का काम करता है, ओके, और एक्सोन्यूक्लिएज जो होता है वो बाहर काटता है, ठीक है, पॉलीमरेज तो फॉर्मेशन करवाता है, और इंडोन्यूक्लिएज जो होता है वही हमारा क्या होता है, रेस्ट्रिक्शन इंजाइम है। उसके बाद से फोर्टी फोर में क्या है, राष्ट्रीय उद्यान में सुरक्षा प्रदान की जाती है।
फ्लोरा को, फाउना को, पारिस्थितिक तंत्र को, ए और बी दोनों को। एक्चुअली ये क्वेश्चन का थोड़ा सा है कंट्राडिक्टरी टाइप का, फ्लोरा फौना तो होता है, अगर इसका सुटेबल आंसर क्या होगा, पारिस्थितिक तंत्र, मतलब कि इकोसिस्टम जो होता है ना बेसिकली उसमें सारा चीज़ आ जाएगा। तो राष्ट्रीय उद्यान की सुरक्षा प्रदान किसको किया जाएगा, पारिस्थितिक तंत्र को। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, अब सेकेंडरी प्रोड्यूसर पूछा हुआ है, किससे रिलेटेड है, तो जो सेकेंडरी प्रोड्यूसर होते हैं, सेकेंडरी प्रोड्यूसर एक्चुअली वही है कि जो कि सेकेंडरी वो क्या करते हैं, जो स्टोर करेंगे, तो स्टोर करने वाले इसमें क्या हो जाएंगे, टर्शियरी में कार्निवोरस होते हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स में क्या पूछ रहा है कि फोर्टी फाइव का आंसर क्या हो जाएगा, सॉरी फोर्टी फाइव का हो जाएगा सी। फोर्टी सिक्स में क्या पूछ रहा है कि पाश्चराइजेशन, मिल्क को जो गर्म किया जाता है उसी के प्रोसेस को क्या बोलते हैं, पाश्चराइजेशन, जो कि सेवेंटी डिग्री सेल्सियस पर किया जाता है, जिसका आंसर क्या हो जाएगा, फोर्टी सिक्स का सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, पराग भित्ति होती है, जो पॉलन ग्रेन होता है ना उसका वाल के बारे में पूछा है, कितना लेयर होता है, तो एक्चुअली दो लेयर होता है, एक आउटर लेयर और एक होता है इनर लेयर। तो आउटर लेयर को क्या बोलते हैं, एक्साइन, जो कि स्पोरोपोलेनिन का बना होता है, और अंदर वाले लेयर को क्या बोलते हैं, इंटाइन। ओके, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी। फोर्टी सेवन का क्या आंसर हो जाएगा, बी। अब question number forty eight, T lymphocyte उत्पन्न होता है, टी लिम्फोसाइट कहाँ से ओरिजिनेट होता है, तो एक्चुअली टी लिम्फोसाइट जो है ना ओरिजिनेट पूछा है, ध्यान से देखना होगा। तो इसका ओरिजिन जो होता है ना, ओरिजिन, ओरिजिन होता है बोन मैरो में। ओके, कहाँ पे ओरिजिनेशन होता, ओरिजिनेशन होता है टी लिम्फोसाइट का, तो बोन मैरो में। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, इस इको आर वन मतलब कि इस, इसका फुल फॉर्म क्या हुआ, एस्चेरिचिया कोलाई रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लिएज वन के बारे में पूछ रहा है, जो किससे निकलता है, किसका स्रोत है, तो एस्चेरिचिया कोलाई से निकलता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, ऋतुस्राव चक्र किस से, से होता है, मतलब कि मेंस्ट्रुअल साइकिल के बारे में पूछा जा रहा है। तो एनसीईआरटी का लाइन है जो कि हिम ह्यूमन, मंकी और चिंपांजी नहीं, वहाँ पे एप दिया हुआ है, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी। फोर्टी फिफ सॉरी फिफ्टी का आंसर क्या हो जाएगा, D, all of these. Fifty one में क्या पूछा है, द्विखंडन किसमें पाया जाता है, मतलब कि बाइनरी फिजन के बारे में आपसे पूछा जा रहा है। तो एक बार देखिए, अमीबा तो सबका एग्जाम्पल है, और पैरामीशियम जो होता है ना, पैरामीशियम में मल्टीपल फिजन भी होता है। तो हम ए और बी दोनों ऑप्शन दे रखा है, तो हम ए और बी दोनों के साथ जा सकते हैं, क्योंकि जो पैरामीशियम है वो बाइनरी फिजन, इसके अलावा मल्टीपल फिजन दोनों करते हैं। तो फोर्टी फिफ्टी का आंसर क्या, फिफ्टी वन का आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। और फिफ्टी टू में क्या है, डीएनए अणु में साइटोसिन एटीन परसेंट है, तो एडेनिन का प्रतिशत क्या होगा। अब देखिए, अब आपको पता है कि चार जो न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं क्या है, एडेनिन, गुआनिन और साइटोसिन होते हैं और एक थाइमिन होते हैं। और एक बात हमको पता है कि ए इक्वल टू टी और जी इक्वल टू क्या होता है, सी। तो हमको क्या दे के रखा है, हमको हमको क्या दे रखा है भाई, तो साइटोसिन दिया है। तो साइटोसिन कितना हो जाएगा, जब साइटोसिन हो गया एटीन परसेंट तो जी गुआनिन भी कितना हो जाएगा, एटीन परसेंट। तो ये दोनों को हम ऐड किए तो कितना हो गया, थर्टी सिक्स परसेंट। अब बच के किस, इसमें से किसको माइनस करेंगे, हंड्रेड में से टोटल को क्या मान लेंगे, हंड्रेड। तो जब थर्टी सिक्स में से हंड्रेड माइनस किए तो कितना हो गया, सिक्सटी फोर। और यहाँ ध्यान देने वाला बात है, हमसे यहाँ पे क्या पूछा है, तो एडेनिन पूछा हुआ है। तो एडेनिन is equal to क्या होता है, हमको पता है कि ए is equal to क्या होता है, टी। एडेनिन is equal to क्या हो जाएगा, थाइमिन। तो अब बच कितना है, सिक्सटी फोर। तो हमको सिर्फ और सिर्फ एडेनिन बताना है। तो जब सिर्फ और सिर्फ हमको एडेनिन बताना है तो सिक्सटी फोर का हाफ करेंगे तो कितना हो जाएगा, थर्टी टू हो जाएगा। ओके, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, थर्टी टू। फिफ्टी टू का आंसर क्या हो जाएगा, D, thirty two. Fifty three, Widal पर, विडाल परीक्षण किसके लिए पुष्टि किया जाता है, Widal test is done to confirm. और वाइडल टेस्ट किसके लिए किया जाता है, किस चीज़ बीमारी को मतलब कि डायग्नोस करने के लिए, पहचानने के लिए। तो एक्चुअली जो टाइफाइड होता है ना, टाइफाइड के टेस्ट के लिए किसका यूज किया जाता है, वाइडल टेस्ट को। ओके, फिफ्टी फोर, निम्न में से, सॉरी, एच I we निम्न में से किस कोशिका पर आक्रमण करता है, H I V attacks on which of the following cells. अब यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान देने लायक है कि फिफ्टी फोर का जो है, फिफ्टी फोर का डी, इसका आंसर क्या हो जाएगा, T helper cell. T helper cell को ही क्या बोलते हैं, टी हेल्पर सेल को बोलते हैं सी डी फोर सेल। और टी सेल को जो होता है ना, सी डी फोर प्लस होता है। तो ध्यान दीजिएगा, एच I we attacks किस पे करता है, टी सेल नहीं, टी हेल्पर सेल पे करता है। तो फिफ्टी फोर का आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। फिफ्टी फाइव, ऐसे पदार्थ जिनके प्रति प्रतिरक्षा अनुक्रिया होती है जिन्हें कहते हैं। अब आज तो मतलब कि प्रतिरक्षा अनुक्रिया तो मतलब बहुत ही कॉमन हो गया है, इम्यून सिस्टम और इम्यून रिस्पॉन्स। वो तो पूरे कोविड नाइन्टीन के दौरान देखा गया था कि जिसका इम्यून अच्छा होता था तो बोला जाता है कि उनको कुछ हो नहीं सकता है, मतलब कि उनको कोरोना का असर कम करेगा, तो और होगा भी तो बहुत जल्दी रिकवर कर लेंगे। तो उसके लिए सिर्फ और सिर्फ एंटीजन वाला का बात आप लोग सुने होंगे, तो उसी लिए मतलब कि थर्टी फाइव जो फिफ्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, तो फिफ्टी फाइव नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, डी, इसका आंसर होगा एंटीजन। उसके बाद से क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स क्या है, एलर्जी का कारण पूछा हुआ है, chemical release due to the allergies. ये भी क्वेश्चन है एनसी एनसीईआरटी का डिजीज से क्वेश्चन है, खूब लाइन। जब भी कोई एलर्जी होती है तो वहाँ पे हिस्टेन, हिस्टान, हिस्टामिन तो होते ही हैं, इसके अलावा सेरोटोनिन भी रिलीज होते हैं। तो इसका आंसर हिस्टामिन मार के बहुत आदमी आए होंगे जो कि गलत है। इसका आंसर हिस्टामिन और सेरोटोनिन बोथ ए और बी दोनों होगा। तो फिफ्टी सिक्स का आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। फिफ्टी सेवन में पूछा है बायोगैस में होता है, और बायोगैस में क्या क्या होता है, तो बायोगैस का एक क्वेश्चन हम लोग पीछे भी देखे थे। तो बायोगैस में कार्बन डाइऑक्साइड पाया जाता है, सॉरी बायोगैस नहीं था वो ग्रीन गैस था। बायोगैस में क्या क्या होगा, कार्बन डाइऑक्साइड होगा, मीथेन होता है और वाटर वेपर होता है। तो यहाँ पे वाटर वेपर तो एच टू दे रखा है, तो कार्बन डाइऑक्साइड ठीक है। सबसे ज़्यादा परसेंटेज सिक्सटी परसेंट के आसपास क्या होता है, मीथेन होता है, कार्बन डाइऑक्साइड होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी, इनमें से सभी। अब fifth question number fifty eight, crossing over किस अवस्था में होता है। अब क्रॉसिंग ओवर का स्टेज पूछा है। अब देखिए बेसिकली ये क्वेश्चन कहाँ से है, तो सेल डिवीजन से एलेवेंथ का है, ठीक है, एलेवेंथ से है। और एलेवेंथ में जो मतलब कि मियोसिस वन होता था, मियोसिस वन के अंदर क्रॉसिंग ओवर, और यही क्रॉसिंग ओवर का देन ही है कि मतलब कि क्या होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या आता है, वेरिएशन का वजह होता है। तो जो, जो पैकेटीन स्टेज होता था मियोसिस वन में, मियोसिस वन में जो पैकेटीन मियोसिस वन का जो प्रोफेज होता था, मियोसिस वन के प्रोफेज वन के जो पैकेटीन स्टेज होता था उसी में क्या होता था, क्रॉसिंग ओवर होता था, क्रॉसिंग ओवर होता था। और उसी क्रॉसिंग ओवर की वजह से क्या होता है, वेरिएशन होता है, ठीक है। दोनों जो, जो नॉन जो सिस्टर क्रोमेटिड थे, नॉन सिस्टर क्रोमेटिड क्या करते हैं वहाँ पे ओवरलैपिंग करते हैं। Question number fifty nine, PCR is use to detect. अब पूछ रहा है कि पीसीआर का मतलब क्या हुआ, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन को यूज किया जाता है किसके डिटेक्शन के लिए, तो टीबी, कैंसर, कोलेरा। सबसे अगर इसमें सुटेबल आंसर होगा तो इसमें क्या हो जाएगा, फिफ्टी एट का सॉरी फिफ्टी नाइन का ए हो जाएगा, human H I V, okay. मतलब क्वेश्चन नंबर क्या है सिक्सटी, प्रत्येक जीवित पादप कोशिका से पूर्ण पौधा बन जाता है, इस गुण को क्या बोलते हैं, मतलब कि एक जीवित पौधा से पूरा कोशिका फॉर्मेशन हो जाता है। Every living cell of plant can give rise to the whole plant, इस प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं, मतलब कि कोई भी प्लांट का कोई भी एक लिविंग जो पार्ट होगा ना वो पूरे प्लांट बॉडी को फॉर्मेशन कर देता है, उसको एक्चुअली क्या बोला जाता है, टोटिपोटेंसी बोला जाता है। और इसका आंसर क्या हो जाएगा, सिक्सटी का सी हो जाएगा। सिक्सटी वन, आवृत्तिबीजी पौधे के भ्रूण पोष में गुणसूत्रों की सूत्र गुणवत्ता क्या है। अब इसमें जो है ना पूछा कि which what is the ploidy level of chromosomes. अब क्रोमोसोम्स का प्लोइडी लेवल पूछा है किसमें, आ तो इंडोस्पर्म में, और भी किसके इंडोस्पर्म में, तो एंजियोस्पर्म के। और एक बात आपको पता होना चाहिए कि जो इंडियो इंडोस्पर्म होता है एंजियोस्पर्म में, उसका फॉर्मेशन डबल फर्टिलाइजन के फर्टिलाइजेशन की वजह से होता है। डबल फर्टिलाइजेशन की वजह से क्या होता है, इंडोस्पर्म का फॉर्मेशन होता है। जो, जो एक जो, जो दो गैमेट इंटर करते हैं मेल गैमेट वहाँ पे, तो एक कहाँ है जो पोलर फर्स्ट में तो एक सेल से फ्यूज करके वहाँ पे जाइगोट बना लेते हैं, और जो एक रिमेनिंग होता है वो कि-, किधर मूव कर जाता है, पोलर न्यूक्लियाई के साइड में, ओके। और पोलर न्यूक्लियाई से फ्यूज करके तो उसी पोलर न्यूक्लियाई को सेकेंडरी मतलब न्यूक्लियस भी बोला जाता है। और वहाँ पे हमारा, वहाँ पे क्या हो जाता था, वो सेकेंडरी न्यूक्लियस का मतलब वहाँ पे टू एन प्लोइडी होता था और एक जो मेल यहाँ से पोलन ग्रेन का गैमेट जाता था वो मिल के क्या बनाते थे, थ्री एन बनाते थे। तो सिक्सटी वन का आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। सिक्सटी टू में क्या है, जब संतति की उत्पत्ति एकल जनक द्वारा होती है तब कहा क्या कहा जाता है, मतलब कि जब ऑफस्प्रिंग का प्रोडक्शन सिर्फ और सिर्फ एक पेरेंट्स होगा तो रिप्रोडक्शन का जो फर्स्ट चैप्टर का ट्वेल्थ क्लास का रिप्रोडक्शन फर्स्ट चैप्टर का ये क्वेश्चन है कि जो एक प्रोडक्शन मतलब कि ऑफस्प्रिंग को प्रोडक्शन करने के लिए जिसमें एक पेरेंट्स की जरूरत पड़ती थी उसको एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन बोलते थे। ओके, इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी। अब क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री, मानव युग्मकों में गुणसूत्रों की संख्या, युग्म, युग्मक पूछा हुआ है, मतलब कि क्रोमोसोम किसमें पूछा हुआ है, गैमेट्स में। तो किसी भी गैमेट्स में, चाहे मेल गैमेट्स हो या फीमेल गैमेट्स हो, इसका प्लोइडी एन होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा सिक्सटी थ्री का बी, मतलब कि twenty three. Question number sixty four, निम्न में से कौन नर युग्मक को संयोजन पर भ्रूण पोष बनाता है? Which one forms endosperm after fusion with male gamete. बोल क्या रहा है कि मेल गैमेट से फ्यूजन के बाद मतलब कि जो इंडोस्पर्म का फॉर्मेशन होता है मेल गैमेट्स के फ्यूजन करने के लिए, उसमें से कौन सा ऑर्गन होता है? तो पिछले ही, पिछला ही क्वेश्चन हम लोगों ने देखा था कि वहाँ पे पोलर न्यूक्लियाई के साथ जो मूव करते हैं उसी को हम क्या बोलते हैं, दूसरे नाम से सेकेंडरी न्यूक्लियस भी बोलते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। और सिक्सटी फाइव, एक जीन जोड़ा दूसरे जीन जोड़ा के प्रभाव को दबा देता है, उस घटना को क्या बोलते हैं? तो जब एक जीन दूसरे जीन को कवर अप करता है उसको ईपीएस्टेटिस बोला जाता है। ओके, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर क्या हो जाएगा, A epistasis. Question number sixty six, transfer RNA में पाए जाने वाले तीन क्षारकों के क्रम में क्रम जो संदेशवाहक आरएनए मतलब कि मैसेंजर आरएनए कोडोन से बंधता है उसे क्या कहते हैं? उसको बोला जो उसको एंटी कोडोन बोला जाता है। जो मैसेंजर आरएनए जो ट्रिपलेट वाला यहाँ पे जो पूछा जा रहा है एक्चुअली उसको क्या बोलते हैं, एंटी कोडोन बोलते हैं। Question number sixty seven, Wuchereria bancrofti जो आदमी में फलेरिया रोग पैदा करता है इसका समूह क्या है? अब ये क्वेश्चन है भले ही डिजीज से, लेकिन जो ह्यूमन डिजीज है ट्वेल्थ क्लास का उसमें इसका क्लास डिफाइन नहीं किया है। इसका क्लास जो बताया गया है इलेवेंथ के एनिमल किंगडम में बताया गया है, जो हेलमिन्थस जो मेरा एस्क्लेमिन्थस है जिसको हेलमिन्थस बोलते हैं उसी में। तो इसका एग्जाम्पल क्या, इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी हेलमिन्थस, जिसको नेमाटोड में भी बोला जाता है। Sixty six, which organ of the body is most affected by excessive intake of alcohol. अब कह रहा है कि ज़्यादा अल्कोहल कहने का मतलब इनडायरेक्टली समझिए कि जब ज़्यादा शराब पीजिएगा, दारू पीजिएगा, तो उसमें से कौन सा आपका ऑर्गन ज़्यादा इफेक्ट होता है? तो लीवर जो होता है वहीं पे एब्जॉर्प्शन होता है अल्कोहल का मैक्सिमम, और लीवर में ही आपका क्या हो जाता है, लीवर ही डैमेज होता है अत्यधिक अल्कोहल के सेवन करने से। तो पियक्कड़ सबका जनरली क्या खराब होता है, लीवर ही खराब हो जाता है। Question number sixty nine, Mendel के नियम का एक अपवाद है। अब मेंडल साहब जो जेनेटिक्स का खोजे किए थे, अब उनके बारे में एक उनका नियम का बोल रहा है कि अपवाद क्या है। इस क्वेश्चन का डिस्कशन मैंने एक बार हम और पिछले बार मैंने किया था। तो लिंकेज जो है, लिंकेज लिंकेज ही जो था ना मेंडल साहब के, मेंडल साहब के जो रूल दिए थे उसका क्या था, अपवाद था। तो 69 का आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर 70, तो 70 में क्या कह रहा है कि निम्न में से कौन सी यौन संचारित रोग है। यौन संचारित रोग मतलब कि जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज होते हैं, ओके। तो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड टाइफाइड तो होता है कंटामिनेटेड वाटर से, मलेरिया तो एनोफिलीज के काटने से होता है, और कलरा जो है वो कंटामिनेटेड वाटर से ही होता है। तो बच गया क्या, ऐसे ही अगर तीन एलिमिनेट कर दिए तो सिफेलिस जो बीमारी होता है उसको सेक्सुअल सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज बोलते हैं। तो इस तरह से हम 70 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का डिस्कशन किए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो कृपया लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा ताकि अधिक से अधिक फ़ायदा मिल सके। Thank you, thank for watching.